फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन पेपर हमारा UP triple S C video के थ्रू जो लेखपाल का पेपर हुआ था 2018 में 22 तारीख को, ठीक है, उसमें शिफ्ट टू में जो क्वेश्चन सेट ये बुकलेट सेट आया था बीए वाला, ठीक है, उसका क्वेश्चन पेपर मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ ताकि आप लोगों को एक अनुमान लग सके कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने दिया है तो ये पेपर तो आप लोग मिला सकते हो इस सेट का, ठीक है, जो पेपर है। अगर आप लोगों का एग्ज़ाम है आगे तो आप लोग एक इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को आइडिया लग जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर पहले यहाँ पर जो सेक्शन आएगा, यहाँ पर जो पहला सेक्शन है दोस्तों हिंदी का है, ठीक है, ये हिंदी का सेक्शन है। तो इसके सारे क्वेश्चन दोस्तों मैं पिछले वीडियो में इस सेट का करवा चुका हूँ। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा इस वीडियो के, आप लोग वहाँ से जाके देख सकते हो, नहीं तो मेरे चैनल mikky classes पर जाके प्लेलिस्ट में जाके आप लोग चेक कर सकते हो, ठीक है, वहाँ पर पड़ा हुआ है ये वीडियो हिंदी का, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं पचास क्वेश्चन रीजनिंग के और पचास क्वेश्चन जी के करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए पहले हम लोग जी के सेक्शन से जो क्वेश्चन आए थे उसको देख लेते हैं। तो एक मिनट, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर दोस्तों ये जीके का क्वेश्चन आया हुआ था, ये जीके का सेक्शन है, ठीक है, जीके का पोर्शन जो कि पूछा गया था 2018 में लेखपाल के पेपर में, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहला क्वेश्चन आया हुआ था वो था दोस्तों, ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्ध को किस रूप में जानना जाने लगा, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन था, जिन, बुद्ध, ज्ञान, बोधि। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का सिंपल क्वेश्चन है, ये बुद्ध के नाम से ये जाने गए ज्ञान प्राप्ति के बाद, तो ये ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा एक सौ एक का, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पर थोड़ा जूम कर लेते हैं हम, ठीक है, हाँ, ताकि आप लोगों को क्लियर दिखे। एक मिनट, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सम्राट अशोक कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है। चार ऑप्शन है, प्रथम, चतुर्थ, दसवें, तेरहवें। तो इसमें से कौन सा आप लोगों का ऑप्शन जो है वो सही होगा, वो होगा दोस्तों आप लोगों का तेरहवें, ठीक है। सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है, तो तेरहवां जो शिलालेख है उनके विजय का उल्लेख करता है, ओके। तो यहाँ पर दोस्तों एक सौ दो का आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन था, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, Dayaram Sahni, Rakhaldas Banerjee, S Rao, R S Bisht, ठीक है। तो जो आंसर हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी, तो 103 का आप लोगों का सी वाला हो जाएगा, एस आर राव, ठीक है, ये आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, महाभारत में वर्णित कुरुक्षेत्र की लड़ाई कितने दिन तक लड़ी गई थी। तो चार ऑप्शन है, सोलह, अट्ठारह, बीस, चौबीस। तो कितने दिन तक लड़ी गई थी, तो ये लड़ी गई थी दोस्तों अट्ठारह दिन तक। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट, हाँ, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों का, नेक्स्ट क्वेश्चन था, कनिष्क प्रथम के शासनकाल के दौरान कौन सा प्रसिद्ध आयुर्वेद विद्वान रहता था? ठीक है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, पराशर, सुश्रुत, चरक, धन्वंतरी। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा राइट तो वो हो जाएगा चरक। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी 105 का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा चरक। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, तारीख़ फ़िरोज़ शाही, तारीख़ फ़िरोज़ शाही के लेखक कौन है? जियाउद्दीन बर्नी, हसन निज़ामी, इसामी या इब्न बतूता। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जियाउद्दीन बर्नी, ये तारीख़ फ़िरोज़ शाही के लेखक माने जाते हैं। ये ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट था दोस्तों, जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था निम्नलिखित में से किन्होंने अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह का विद्रोह नहीं कहा है। ठीक है, जो अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह हुआ था उसको विद्रोह किसने नहीं कहा है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो जॉन लॉरेंस, कार्ल मार्क्स और आर सी मजूमदार, सैयद अहमद खां। तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Karl Marx, option number B बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा 107। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग के लाहौर सत्र में पाकिस्तान की मांग डैश में की गई थी, कितने सन में की गई थी? चार ऑप्शन है यहाँ पे। तो मुस्लिम लीग की जो लाहौर सत्र में पाकिस्तान की मांग की गई थी वो की गई थी दोस्तों आप लोगों की 1940 में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में वंदे मातरम पत्रिका की स्थापना किन्होंने की? तो इसकी जो स्थापना किए थे तो वो किए थे अरविंद घोष। ठीक है, वंदे मातरम पत्रिका की स्थापना अरविंद घोष किए थे। तो यहाँ पर 109 का आप लोगों का सी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रसिद्ध नेताओं में से एक तात्या टोपे, तात्या टोपे को अंग्रेजों ने अठारह सौ उनसठ में फांसी दी गई थी। तो कहाँ पर दी गई थी? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शिवपुरी। ठीक है, शिवपुरी पुरी में इन्हें फांसी दी गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग कितना होता है? ठीक है, तो चंद्रमा का जो आकार होता है वो पृथ्वी के आकार का एक बटे चारवां भाग होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर नासा के अनुसार सूर्य के बाद, ठीक है, पृथ्वी के निकटतम सितारा कौन सा है? ठीक है, नासा के अनुसार सूर्य के बाद पृथ्वी का निकटतम सितारा कौन सा है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा आप लोगों का option number C Proxima Centauri, ये वाला ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था आप लोग का, एक मिनट, प्रॉक्सिमा सेंचुरी हो गया। उसके बाद से आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन था, रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद से नेक्स्ट था, कौन सा जलकाय अंडमान द्वीपों को निकोबार द्वीपों से अलग करता है? ठीक है, कौन सा जलकाय अंडमान द्वीपों को निकोबार द्वीपों से अलग करता है? तो ये करता है दोस्तों 10 डिग्री चैनल। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, पटाखा किस देश की मुद्रा है? जो पटाखा है वो किस देश की मुद्रा है? तो ये है दोस्तों मकाऊ की। मकाऊ का जो मुद्रा है दोस्तों उसे क्या बोला जाता है? पटाखा। तो यहाँ पर 115 का सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में दुनिया की कुल आबादी का लगभग है, भारत में दुनिया की कुल आबादी का लगभग कितना परसेंट है? तो यहाँ पर बारह है, चौदह है, पंद्रह है, सत्रह है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का सत्रह परसेंट हो जाएगा, ठीक है। कितना परसेंट है? तो सत्रह परसेंट है, ओके। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, वह कौन सा सर्वोच्च पर्वत शिखर है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का वो हो जाएगा नंदा देवी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यह एक ऐसा सर्वोच्च पर्वत शिखर है जो कि पूरी तरह से भारत में स्थित है, ठीक है। कौन? नंदा देवी, ओके। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नीलम संजीवा रेड्डी भारत के चौथे राष्ट्रपति थे, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, पाँचवें, छठवें, सातवें, आठवें, ठीक है। तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी छठवें राष्ट्रपति ये थे। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा एक सौ अट्ठारह का। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट था एक सौ उन्नीस का, भारत में राष्ट्रपति द्वारा चरित्र को बदले बिना सज़ा की मात्रा को कम करना अनुच्छेद बहत्तर को क्या कह, कहा जाता है? मोहलत, दंड विराम या क्षमादान या विनिमय। तो ये दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्षमादान कहते हैं बहत्तर वाले आर्टिकल को, ओके। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है, ठीक है। देखिए कितना सिंपल आर्टिकल से क्वेश्चन पूछा गया था। एक सौ बीस का इसका जो आंसर हो जाएगा आप लोगों का अनुच्छेद छाछठ, इसके तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ओके, एक सौ बीस का सी। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर, भारतीय संविधान का भाग टू किससे संबंधित है? तो भाग टू जो है वो नागरिकता से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट था दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, चौथी, पांचवी, आठवीं, नौवीं, ठीक है। तो कौन सा अनुसूची हो जाएगा आप लोगों का? तो पांचवी अनुसूची में इसका वर्णन किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, पंचायती राज को पहली बार दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को कहाँ पर किस ज़िले में पेश किया गया? तो ये किया गया था दोस्तों आप लोगों का नागौर ज़िले में, ठीक है। कहाँ पर? नागौर ज़िले में ये पेश किया गया था दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर, सॉरी उनसठ को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका एक सौ तेईस का। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सा वेब ब्राउज़र जो है वो नहीं है? तो गूगल है, फायरफॉक्स, मोजिला है या माइक्रोसॉफ्ट एज है या नेटस्केप नेविगेटर है। तो चार ऑप्शन थे। तो इसमें जो राइट आंसर था दोस्तों गूगल जो है वो एक वेब ब्राउज़र नहीं है, ठीक है। ये बाकी ये सारे वेब ब्राउज़र हैं, फायरफॉक्स, मोजिला और माइक्रोसॉफ्ट एज और ये नेटस्केप नेविगेटर, ठीक है। ये वाला ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो ये ए वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा एक सौ चौबीस का। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सा अस्थायी मेमोरी या अस्थिर मेमोरी के रूप में जाना जाता है? तो चार ऑप्शन थे, रैम, रोम या ब्लू रे या हार्ड डिस्क। तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, रैम, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, एक गीगाबाइट जो होते हैं वो कितने मेगाबाइट बाइनरी के बराबर होता है? ठीक है, कितना सिंपल क्वेश्चन था, एक गीगाबाइट कितने मेगाबाइट बाइनरी के बराबर होता है? तो ये होता है दोस्तों आप लोगों का एक हज़ार चौबीस यहाँ पर मेगाबाइट बाइनरी के। ओके, तो एक हज़ार चौबीस आप लोगों का ए वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, यहाँ पर पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टैब में सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली जैसिक फ़ॉन्ट फॉन्ट विशेषताओं के बदलने, अनुच्छेदों के को अनुकूलित करने, शैलियों का उपयोग करने और पाठ को ढूंढने और बदलने के लिए उपकरण की आवश्यकता विशेषता होती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, तो इसका जो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का होम। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, उन्नीस सौ तिरालीस में जे डब्ल्यू माचली और जे प्रिस्पर इकर्ट द्वारा बिना किसी भी यांत्रिक हिस्सों के बनाए गए पहले कंप्यूटर का को क्या कहा गया था? तो इसे दोस्तों कहा गया था आप लोगों का इनायक। ठीक है, E N I A C। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद से चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है? आगरा, कानपुर, इटावा या सीतापुर। तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कानपुर आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा। इसको चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, दिवाली के दौरान बुंदेलखंड के अहिर समुदाय द्वारा कौन सा नृत्य किया गया? तो छपैली, पाई डांडा, भगौडिया या नटवाड़ी। ठीक है, तो ये किया गया था दोस्तों आप लोगों का पाई डांडा। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सफ़ेद धागे का उपयोग करके कपड़े पर की गई प्रसिद्ध कढ़ाई को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है दोस्तों चिकनकारी। क्या कहता है, कहा जाता है? चिकनकारी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, दिए गए विकल्पों में से गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन करें। अमेठी, गौरीगंज, सोनभद्र, राबर्टगंज, कुशीनगर, पडरौना या कौशाम्बी, वैशाली। तो गलत जिला जो है वो मुख्यालय वाली जोड़ी कौन सी है? तो वो है दोस्तों आप लोगों की option number D Kaushambi, Vaishali. ठीक है, बाकी सारे सही हैं। ठीक है, ये गलत जोड़ी वाली ये ऑप्शन है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती? इलाहाबाद, मिर्जापुर, इटावा या अलीगढ़। तो इसमें जो आप लोगों का अलीगढ़ वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ये साझा नहीं करता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, नीति आयोग द्वारा शुरू किए गए रैंकिंग तंत्र में उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को महत्वाकांक्षी के रूप में पहचाना गया? तो ये पहचाना गया था दोस्तों आठ जिलों को। ठीक है, कितने जिलों को? आठ जिलों को। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, जनवरी 2018 में गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय नोएडा में आयोजित बाईसवें राष्ट्रपति युवा समारोह का विषय क्या था? तो इसका जो विषय था दोस्तों वो था संकल्प से सिद्धि। क्या? संकल्प से सिद्धि ये विषय था। ओके, तो उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट था, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया दस्तक अभियान निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये दो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, चार ऑप्शन है, जापानी एंसेफ्लाइटिस का उन्मूलन, पोलियो का उन्मूलन, या प्रत्येक गांव को खुले में शौच से मुक्ति बनाना, या यह सुनिश्चित करने के लिए क्या उस घर में शौचालय है राज्य के हर घर में, ठीक है, तक पहुंचाना। तो चार ऑप्शन थे, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आप लोगों का जापानी एंसेफ्लाइटिस का उन्मूलन, ये आप लोगों का इससे संबंधित था। ओके, इस अभियान से। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट था, कौन सा विकल्प उत्तर प्रदेश के शहरों में से उन नदियों के साथ मेल खाता है जिनके किनारे वे शहर हैं, ठीक है। तो इसमें जो आप लोगों का यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गंगा का बिठूर होगा, उसके बाद से राप्ती का हो जाएगा आप लोगों का गोरखपुर में है, ठीक है। उसके बाद से गोमती कहाँ पे है, गोमती आप लोगों का हो जाएगा जौनपुर, उसके बाद से साई हो जाएगा प्रतापगढ़, ठीक है। तो देख लीजिए ए का टू है, ठीक है, बी का फोर है, बी का फोर, सी का वन, डी का थ्री। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ सैंतीस का आप लोगों का बी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, जुलाई 2018 की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ऊंचाई वाली सड़क कहाँ से कहाँ तक फैली है? तो ये फैली है दोस्तों आप लोगों की यूपी से, यूपी गेट से गाजियाबाद में राम नगर विस्तार, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार किसके पास है? तो ये है दोस्तों अधिकार भारत सरकार के पास। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का तीसरा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो ये है दोस्तों आप लोगों का, ये जो आप, आप लोगों का आंसर हो जाएगा इसका बिहार जो हो जाएगा वो सबसे सही हो जाएगा, ठीक है। जनगणना 2011 के अनुसार, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का तीसरा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो ये बिहार हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में बैंकिंग लोकपाल के बारे में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, banking Lokpal Reserve Bank of India द्वारा नियुक्त एक वरिष्ठ अधिकारी हैं जो ग्राहक, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का ये ए वाला ही बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन था, सोलह सत्रह जुलाई 2018 को मस्कट में आयोजित भारत ओमान संयुक्त व्यापार परिषद के आठवें सत्र का नेतृत्व किसने किया था? ठीक है, तो ये किया था दोस्तों आप लोगों का सुरेश प्रभु ने, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट था दोस्तों, उस योजना का क्या नाम है जिसका उद्देश्य घरेलू उपभोक्ताओं को एलईडी बल्ब प्रदान करना है, जिसमें मार्च 2019 तक सात सौ सत्तर मिलियन उद्दीपित बल्बों को एलईडी बल्बों के साथ बदलना है, ठीक है। तो ये कौन सा आप लोगों का आ, मिशन था? तो ये योजना, इस योजना का जो नाम था वो था दोस्तों उजाला योजना, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, उजाला योजना। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, महिला एकल विम्बल्डन टेनिस खिताब 2018 किसने जीता महिला का? ठीक है, तो इस ये किसने जीता था? तो ये जीता था दोस्तों एंजेलिक केबर्स ने जीता था। तो यहाँ पर दोस्तों 144 का ए वाला ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जुलाई 2018 में बैंकॉक में आयोजित Thailand open world tour super 500 badminton tournament महिला एकल किस ए, किसने जीता था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा नो, नो, नोजोमी ओकुहारा ने। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बाकी सारे रॉन्ग हैं। ठीक है, उसके बाद से नेक्स्ट था दोस्तों, फ्रांस की रूस में 2018 फीफा जीत के बाद खिलाड़ी और प्रबंधक के रूप में विश्व कप जीतने वाला तीसरा व्यक्ति बन गया था। तो वो कौन बना था दोस्तों? वो बना था डिडिएर देशचाम्पस ने जो थे वो बने थे तीसरे व्यक्ति। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये है दोस्तों उत्तर प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था A P A P E D A, ठीक है, A P E D A का विस्तृत रूप क्या है? तो इसका जो विस्तृत रूप है दोस्तों, तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, तो इसका जो विस्तृत रूप हो जाएगा वो ये हो जाएगा agriculture and process food product export development authority. ठीक है, ये आप लोगों का इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, किसानों को लाभ पहुंचाने हेतु कृषि उपज के सरकारी विपणन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से निम्न में से किसको स्थापित किया गया था? तो यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों नोफेड, ठीक है, N A F E D, इसको विस्थापित स्थापित किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से जीके सेक्शन से लास्ट क्वेश्चन जो था वो था दोस्तों, कृषि की ग्रीन हाउस का एक तरीका है जहां उन्नत ग्रीन हाउस प्रौद्योगिकी जैसे कि हाइड्रोपोनिक्स और एरोपोनिक्स का उपयोग करके शहरों में बहुमंजिला इमारतों के अंदर वाणिज्यिक रूप से व्यवहार्य फसलों की खेती की जाती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, लंबवत खेती, हाइड्रोकल्चर खेती, जैविक खेती, रोबोकल्चर। ठीक है, तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लंबवत खेती, वर्टिकल फार्मिंग। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो ये थे दोस्तों हमारे जीके सेक्शन से 50 क्वेश्चन जो कि बीए सेट में आया था सेट पेपर में।